नमस्ते बच्चों, आज हम आपकी किताब के पार्ट तीन के शब्दार्थ करेंगे। देखिए, पहला है एतत्, नपुंसकलिंग में यह है। दूसरा है विश्राम गृहम, विश्रामालय। तीसरा अत्र, यहाँ। चौथा भित्तिकम, घेरा या दीवार। पांचवा खनित्रम, कुदाल या खंती। छठा श्रमिका, मजदूरनी। सातवां चालयति, चलाती है। आठवां एते, ये दोनों। नौवां बस याने, दो बसें। दसवां कुत्र, कहाँ। ग्यारहवां गच्छतः, जा रहे हैं, जा रही है। बारहवां रेल स्थानकम, स्टेशन। तेरहवां है अंगुलीयके, दो अंगूठियाँ। स्तः हैं। पंद्रहवां है सुवर्णकार है, सुनार या सोनार। सोलहवां एतानी, ये नपुंसकलिंग बहुवचन। सत्रहवां कदली फलानी, केले के फल। अठारहवां मधुराणी, मीठे या अच्छे। उन्नीसवां पोषकाणी, पोषक। बीसवां करवस्त्राणि, रुमाल। इक्कीसवां पुराणानि, पुराने। बाईसवां नूतनानि, नए। इस प्रकार बच्चों हमारे शब्दार्थ पूरे हो गए हैं। शब्दार्थ करने के बाद बच्चों आपको प्रश्न नंबर एक का ख चित्राणि दृष्ट्वा पदानि उच्चार्यति है प्रश्न आपको स्वयं अपनी कॉपी में करना है और इसी प्रकार करना है, चित्र बनाने हैं, उनमें रंग भरना है, उसके बाद में उनके नाम लिखने हैं। अगला प्रश्न नंबर दो है वर्ण संयोजनम कृत्वा पद कोष्ठके लिखत। तो ये वाला प्रश्न नंबर दो का क्या आपको किताब में करना है। प्रश्न नंबर दो का ख यह भी आपको अपनी किताब में करना है। धन्यवाद।